Hello everyone, I welcome you once again to this channel Prabhavi competition. Hub मैं सबका स्वागत करता हूं एंड uh, उम्मीद करता हूं कि आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे, आपकी तैयारी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। Arihant पब्लिकेशन की ये जो बुक हमने स्टार्ट की है, एक सीरीज़ मैंने स्टार्ट कर दी है Arihant की ncert बेस्ड कुछ पच्चीस हज़ार प्लस, पच्चीस हज़ार प्लस one liner फॉर्म में, क्वेश्चन के फॉर्म में इनफैक्ट कहूँगा कि ncert based questions दिए गए हैं डिफरेंट सब्जेक्ट्स से, such as history, geography, polity and economy, general science, general knowledge and computer science. ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी। बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से, जहां आप जीएस की तैयारी करते हो, जीके की तैयारी करते हो और चाहते हो कि ncert का सारा माल, ncert का सारा माल आपको मिल जाए शॉर्ट फॉर्म में, तो इससे बेटर सीरीज़ नहीं हो सकती और इससे बेटर बुक नहीं हो सकती है। ठीक है, बहुत अच्छी बुक है, बहुत अच्छे से कवर करेंगे। स्टार्ट हमने हिस्ट्री से किया है ऑलरेडी। आप कंटेंट के हिसाब से चलोगे तो मैं बता दूं कि historical sources, कल, pre historic culture, Indus valley civilization, Vedic civilization, age of Mahajanapada और बुद्धिज़्म और जैनिज़्म तक तो ऑलरेडी हमने कवर कर लिया है। आगे बच रहा है mauryan empire, तो mauryan empire को इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर कर लेंगे, वो अच्छे से करेंगे। ठीक है, अच्छे से डिस्कशन करके, क्योंकि कई सारी चीज़ें इसमें अब चूँकि नोट्स टाइप का है तो बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं इसमें, बट हमने तो पढ़ा है ncert को, हम तो नहीं छोड़ेंगे ना। मैं एज ए एजुकेटर मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि जो भी चीज़ें इसमें नहीं दी गई हैं और मुझे लगता है कि आपको चाहिए तो डेफिनेटली वो प्रोवाइड की जाएंगी। तो बने रहिए चैनल पे, नहीं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही मेरे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है, ये काम कर लीजिए, अभी कर लीजिए, बिकॉज आप करते नहीं हो तमाम तमाम मेरे रिक्वेस्ट के बाद भी। चलिए आगे बढ़ते हैं, mauryan empire देखते हैं। mauryan empire को फर्स्ट तो समझिए कि ओरिजिन क्या है mauryan empire का। एक क्या था mauryan empire का ओरिजिन क्या था? मगध पे इसका ओरिजिन हुआ और मगध पे वन ऑफ द बिगेस्ट जो है एम्पायर कह सकते हैं, ग्रेटेस्ट बिगेस्ट जो भी कह लो, mauryan empire था। ठीक है, ओरिजिन से बात करें तो पहला पॉइंट आपको दिख रहा है, the first Indian empire was established by whom. तो देखो, आप जनरली ना एम्पायर नहीं सुनते होगे, आप डायनेस्टी सुनते होगे। ये एम्पायर था। डायनेस्टी और एम्पायर में अंतर होता है, जियोग्राफिकली भी होता है, कॉन्सेप्चुअली भी होता है। ठीक है, जियोग्राफिकली बहुत वाइड होता है एम्पायर। ठीक है, तो एक ये एम्पायर था और इंडियन एम्पायर फर्स्ट था, ये फर्स्ट इंडियन एम्पायर था जिसे इस्टेब्लिश किया था। हालांकि इसमें मदद लेनी पड़ी थी चंद्रगुप्त मौर्य को, किसकी? तो कौटिल्य की मदद से ये इस्टेब्लिश कर दिया था इन्होंने, कौटिल्य की मदद से। तो आंसर होगा इसका चंद्रगुप्त मौर्य।
So what was the biggest factor of creating the first Indian empire? Biggest factor पूछा है। What was the biggest factor of creating first Indian empire? तो डर था भैया, डर ये था कि अलेक्जेंडर उधर से चल पड़ा था, मकदूनिया का शासक अलेक्जेंडर चल पड़ा था उधर से इच्छा लिए हुए कि पूरी दुनिया को जीतना है, और बढ़ा किधर, तो ईस्ट के तरफ बढ़ा, ईस्ट के तरफ बढ़ा, भारत में आया, पोरस से लड़ाई किया, पोरस को हराया, पोरस ने बहादुरी से लड़ाई लड़ी, फिर उसका राजपाट उसको लौटा दिया। वो फर्दर ईस्ट आना चाहता था, फर्दर ईस्ट आना चाहता था, लेकिन उस समय नंदों का शासन था मगध पे, नंद में धनानंद बैठा था, उसकी सेना थक चुकी थी, उसकी सेना को ये भी पता चला कि काफ़ी इम्पोर्टेंट राजा है, काफ़ी महान है, और उधर गए तो छोड़ेंगे नहीं, चूर चूर कर देंगे, तो जिसकी सेना ही ना कर दे, तो अलेक्जेंडर को खैर बाहर वापस जाना पड़ा। खैर इतनी कहानी हमने जानी, बट भैया इसमें तो दिया है कि बिगेस्ट फैक्टर क्या है क्रिएट करने का फर्स्ट इंडियन एम्पायर, क्योंकि दूसरों की गलती से सीख लेना चाहिए। पोरस जैसे शासक, बहुत सारे शासक हार गए, क्यों? क्योंकि उन्होंने इंडियन एम्पायर नहीं बनाया, एम्पायर बनाया ही नहीं उन्होंने कभी भी। एम्पायर बनाया किसने? मौर्यों ने, क्योंकि उनको ऐसे खतरे आगे से ही, पहले से ही तैयार रहने का मन था। तो अटैक ऑफ अलेक्जेंडर से सीख लिया इन्होंने और बना दिया अपना एम्पायर। <clears throat> अगला पॉइंट है Chandragupta Maurya figures prominently in the book of which book of, तो देखिए विशाख दत्त है मुद्रा राक्षस, विशाख दत्त लेखक है, इनकी एक बुक है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में डिस्कस किया गया है। उसमें इनफैक्ट ये भी बताया गया है कि कैसे कौटिल्य की मदद से चंद्रगुप्त मौर्य ने इस्टेब्लिश कर दिया था मौर्य डायनेस्टी को। तो विशाख दत्त की मुद्रा राक्षस इसका सही आंसर होगा। Kautilya, who played the vital role and helped Chandragupta Maurya in establishing Mauryan Empire, is famous, famously known as. तो कौटिल्य का दो नाम और है, एक तो उनका चाणक्य भी नाम है, चाणक्य नीति, सोच, सोच लो, यूट्यूबवा खोलोगे ना भक से आ जाता है उसमें चाणक्य नीति। <laughs> मतलब जैसा जो आप सर्च करेगा, कोई कुछ और <laughs> सर्च करता होगा तो वैसा ही आता होगा। मुझे तो मतलब दिखता है ऐसा वीडियो तो मैं कई बार देख लेता हूँ, हालांकि वो समझाने वाला भी वैसे ही आड़ा टेढ़ा, उसको खुद ही ज्ञान जितना होगा उसी हिसाब से समझाएगा ना। खैर, तो <clears throat> कौटिल्य को चाणक्य भी कहते हैं और विष्णुगुप्त भी इनको कहा जाता था। So who was the prime minister of Chandragupta Maurya? तो कौटिल्य ही थे, कौटिल्य कह लो, चंद्रगुप्त कह लो, सॉरी चाणक्य कह लो या फिर विष्णुगुप्त कह लो। Who, who first recognise Sandrocottus as Chandragupta Maurya? तो ये फर्स्ट टाइम रिकॉग्नाइज किया था सर विलियम जोन्स ने, एक बहुत बड़े महान ये एक हिस्टोरियन रहे हैं।
डिफरेंट व्यूज़ देख लेते हैं about origin of Mauryan empire. Buddhist sources की कहें उसको लें तो हमें जो पता चलता है कि Chandragupta was the Kshatriya of Shakya tribe. Buddhist source से पता चलता है कि चंद्रगुप्त जो थे वो क्षत्रिय थे शाक्य ट्राइब के। वही जैन वाले कहते हैं कि चंद्रगुप्त जो थे Maurya tribe of peacock trainer से, इसीलिए मौर्य, मोर और मौर्य में देखो कितना सिमिलैरिटी है। तो जैन सोर्सेज के हिसाब से चंद्रगुप्त जो थे मौर्या ट्राइब जो कि पिकॉक ट्रेनर हुआ करते थे वहाँ से बिलोंग करते थे। ब्राह्मण सोर्सेस की माने तो मौर्याज जो थे देवर शूद्राज, क्षुद्र थे वो लोग, शूद्र थे। ग्रीक सोर्सेस के हिसाब से Sandrocottus belong to humble background. तो डिफरेंट लोगों के डिफरेंट सोच। मुद्रा राक्षस विशाख दत्त द्वारा लिखी गई, उसके हिसाब से Mauryas were connected to Nandas, नंदों से रिलेटेड थे। खैर डिस्प्यूटेड है, बहुत सारे व्यू हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जानिए भैया, जिसने मौर्य एम्पायर खड़ा कर दिया। So the Mauryan dynasty founded by Chandragupta Maurya at the age of what? उस समय चंद्रगुप्त मौर्य काफ़ी जवान थे, युवा थे, रगों में गर्म खून दौड़ रहा था, 25 साल के थे। 322 बीसी में इन्होंने मौर्य डायनेस्टी फाउंड कर दिया। बट मदद लेनी पड़ी भैया, मदद लेनी पड़ी किसकी? कौटिल्य की। कौटिल्य चाणक्य को भी बोलते हैं। अच्छा एक कहानी बता दूं, मुझे मतलब इन सब कहानी में बहुत इंटरेस्ट रहता है। चंद्रगुप्त मौर्य के अलावा एक और शिष्य थे कौटिल्य के, एक और शिष्य थे कौटिल्य के, ठीक है, कौटिल्य के एक और शिष्य थे। तो कौटिल्य ने एक बार उनको दोनों को, चंद्रगुप्त मौर्य को, ऐसे दोनों साथ में ही थे, तो कौटिल्य ने कूटनीति का परिचय जानने के लिए कि कौन ज़्यादा महान बनेगा, उसको बोला एक बार, जो दूसरा वाला बंदा था, कि भाई चंद्रगुप्त मौर्य की हत्या कर दे। तो उसने क्या सर, नहीं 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 सर, हमारे साथ ही तो है बंदा ये, क्यों मैं कभी वार नहीं करता ये वो नहीं करके बोला नहीं मैं नहीं मार सकता। और सेम कहानी हुई एक बार चंद्रगुप्त मौर्य के साथ, जब वो सो रहा था बंदा, तो चाणक्य ने बोला कि काम तमाम, और चंद्रगुप्त ने खटाक से काम तमाम कर दिया उसका। तो देखो <laughs> कुछ पाने के लिए कुछ कई बार करना भी पड़ता है। ये कहानी है, हालांकि इससे अच्छी कोई सीख नहीं मिलती है। कोई बच्चे को भी पूछोगे क्या सीख मिला तो बोला वो तो महान था यार, उसने तो मना कर दिया। बट भैया राजपाट में बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, which Indian king defeated Seleucus Nicator the governor of Sindh and Afghanistan appointed by Alexander. तो देखिए सेलुकस निकेटर को बेसिकली जब अलेक्जेंडर चला गया था तो दूत बना के गया था, जो जो रीजन जीता था ना, गवर्नर बना के गया था उसका, सिंध और अफगानिस्तान का अलेक्जेंडर बना के गया था कि भैया मैं तो जा रहा हूँ, तू अब संभाल ले सेलुकस निकेटर।
चंद्रगुप्त मौर्य ने उसको हरा दिया, उसको हरा दिया और बहुत सारे पार्ट अफगानिस्तान, हेरात, ये सब जीत लिया और इन सबको खदेड़ दिया और इसकी बेटी से भी ब्याह किया, सेलुकस निकेटर की लड़की से शादी भी कर लिया और कुछ हाथी दान दिए थे। ये सब कहानियाँ हैं, कुछ बताते हैं कि पाँच हज़ार नहीं पाँच सौ हाथी जो है, हाँ एग्जैक्टली पाँच सौ हाथी जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने मतलब ऐसे दे दिया था सेल्यूकस निकेटर को एक गुड जेस्चर के तौर पे। In which year Chandragupta Maurya had defeated Seleucus Nicator? तो सेल्यूकस निकेटर को हराया था 305 बीसी में। और सेल्यूकस निकेटर का ही दूत था, कौन था दूत? मेगास्थनीज। मेगास्थनीज को दूत के तौर पे सेल्यूकस निकेटर ने भेजा था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पटना में। और पाटलिपुत्रा के बारे में मैं उसने इंडिका में खूब लिखा है। So with whom Chandragupta Maurya went to Shravanabelagola and died in the orthodox Jaina tradition called Sallekhana. Sallekhana कहने का मतलब है कि चंद्रगुप्त मौर्य एक जैन के फॉलोअर थे और जब उन्हें लगा कि अब मुझे रिटायर हो जाना चाहिए तो अपने पुत्र बिंदुसार को बिठा के गद्दी पे बोले अब तू संभाल मगध को, मौर्य डायनेस्टी को, और मैं तो चला श्रवण बेलगोला। और वहाँ पे जाके उन्होंने भूखे रह के प्राण त्याग दिए। श्रवण बेलगोला कर्नाटक में पड़ता है, जिसे सल्ले खाना कहते हैं, भूखे रहने के, और मतलब प्राण त्याग दिए। भद्रबाहु के संग गए थे ये, भद्रबाहु के संग गए थे। भद्रबाहु को माना जाता है कि इसने दिगंबर को फाउंड किया था। दो सेक्ट में बट गया था जैन, श्वेतांबर और दिगंबर। तो भद्रबाहु जो थे वो दिगंबर के फाउंडर थे और श्वेतांबर के थे स्थूलभद्र, स्थूलभद्र। तो ये थोड़ा सा फैक्ट आपको याद रखना पड़ेगा। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य के बाद। So by which name Bindusara was known to Greek historian? Bindusara को अमित्रोकोकेट्स या फिर अमित्रघात हिंदी में कहते हैं, या फिर इंग्लिश में slayer of foe, slayer of enemy. अमित्रघात मतलब दुश्मनों का घात करने वाला, सफाया करने वाला, सफा चट कर देंगे अपने दुश्मन को, है ना। <laughs> Bindusara. Which Greek ruler had sent dried figs, sweet wine, but rejected to send sophist to Buddhist court? तो ये था एंटियोकस वन ऑफ सीरिया। तो हुआ क्या, बिंदुसार ने मांगा, बिंदुसार ने मांगा कि भैया एंटियोकस साहब एक काम करो ना, मुझे थोड़ा सा ना ड्राइड फिग्स दे दो, अंजीर जिसे कहते हैं, स्वीट वाइन दो, पीने का बड़ा मन है, एकदम चखना खाएंगे और हम्म <laughs> बट एक और डिमांड की थी इन्होंने सोफिस्ट की, जो गाना नहीं गाते सोफिस्ट, वो गाना कहते हैं ना जो, वो उसकी डिमांड की थी। तो बट इनके ट्रेडिशन में, इनके ग्रीक ट्रेडिशन में सीरिया में ये इनके अगेंस्ट था, इनके रिलीजन के, इनके ट्रेडिशन के अगेंस्ट था। तो इन्होंने सब कुछ दिया, ड्राइड फिक्स दे दिया, फिक्स दिया, स्वीट वाइन दिया, बट सोफिस्ट ना दे पाए भैया। Who was the ambassador of Ptolemy Philadelphus one residing in Bindusara court? तो ये डायनोसियस आया था। डायनोसियस पूछा जाता है, एक सवाल सीधा पूछा जाता है कि एक तो सवाल ये बनता है कि डायनीसियस जो था ये किसके कोर्ट में आया था, तो बिंदुसार के कोर्ट में आया था, पहली बात। दूसरी बात ये कि डायनीसियस किसका एम्बेसडर था, किसका दूत था, तो ये था टॉलमी फिलाडेल्फस वन का। Who founded Bindusara religion more towards Ajivika sect? तो आंसर होगा मखाली घोसला। मखाली घोसल जो हैं ये आजीवक संप्रदाय के फाउंडर हैं एंड बिंदुसार के हिसाब से बिंदुसार के समय में इन्होंने आजीवक सेक्ट को फाउंड किया था। Which book mentions that a revolt took place in Takshashila during Bindusara reign and his son Ashoka was sent to suppress the revolt? तो ये कहा है अशोक, अशोक वदना में लिखा गया है। अशोक वदना एक बुक है, उसमें लिखा गया है। तो थोड़ी सी बात यहाँ पे शेयर करना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ अशोक से रिलेटेड। तो बिंदुसार के पुत्र थे अशोक, और अशोक का नाम अशोक कैसे पड़ा ये सोचो, क्योंकि बिंदुसार को ना मतलब बच्चा नहीं हो रहा था और कुछ बहुत जतन कर रहा था और बच्चा हुआ, तो उसकी माता का जो शोक था, शोक था कि भैया बच्चा नहीं हो रहा है, तो वो शोक मिट गया उसका। तो बोला कि ये बच्चे का नाम ना अशोक रख दो, कि शोक को ख़त्म करने वाला है, अशोक इसका नाम रख दो। तो ऐसे करके अशोक का नाम अशोक पड़ा था। ये सब माइन्यूट बातें कोई नहीं बताएगा आपको, मैं बता रहा हूँ, कहीं कहीं से मिलती हैं मुझे तो मैं जमा कर लेता हूँ। तो अशोक के बारे में जानते हैं जो कि बिंदुसार का पुत्र था। So which two types of historical sources gives the correct information about Ashoka reign? तो अशोका के रॉक पिलर, रॉक और पिलर एडिक्ट तो बहुत फेमस है, जो कि पूरे देश में है, देश में नहीं विदेशों में भी है आज के डेट में। उस समय सब कुछ भारतवर्ष हुआ करता था, लेकिन अब अफगानिस्तान हो गया, तमाम चीज़ें अब तो हमसे अलग हो गई हैं, तो विदेशों में भी इसके इस, वो हैं पिलर। अब तो नेपाल में लुम्बिनी वाला भी है, रुमेन देई जो है। तो रॉक और पिलर एडिक्ट खूब जो है अशोका के पाए जाते हैं। बिहार में है, गुजरात में है, कहाँ नहीं है, लगभग हर जगह है, ठीक है। और विदेशों में भी है, नेपाल में, अफगानिस्तान जैसे जगह में। The coronation of Ashoka took place four years later after assuming the throne in which year? तो ये दो सौ तिहत्तर बीसी में जो है इनका कोरोनेशन हुआ था, गद्दी पे बैठे थे दो सौ तिहत्तर बीसी में। थोड़ा सा डिस्प्यूट ये भी माना जाता है कि कई बार जिक्र आती है कि अशोक को स्ट्रगल करना पड़ा था गद्दी पे बैठने के पहले, स्ट्रगल करना पड़ा था। स्ट्रगल क्यों करना पड़ा था? क्योंकि इनके भाई बहुत थे, तो ऐसा माना जाता है कि निन्यानवे भाइयों का हत्या किया था इन्होंने, एक को छोड़ दिया था, निन्यानवे का हत्या कर दिया था। कितनी सच्चाई है पता नहीं, बस जैन लिटरेचर वगैरह में मिल जाता है तो ऐसे मेंशन किया गया है।
बट कुछ सोर्सेज के हिसाब से कहें तो तीन चार को मारा था बस। तो ये भी बात है, स्ट्रगल तो करना पड़ा था क्योंकि इनका गद्दी पे बैठने के बाद भी कोरोनेशन जो हुआ ये दो सौ तिहत्तर बीसी में हुआ, गद्दी के में बैठने के बाद। The coronation of Ashoka took place four year later after assuming the throne in which year? Throne पे बैठे थे सॉरी दो सौ तिहत्तर बीसी में, और चार साल बाद यानी कि दो सौ उनहत्तर बीसी में इनका कोरोनेशन हुआ था। थोड़ा सा मैं करेक्ट कर रहा हूँ अपने आप को। Who establish Raja Dharma, Raja Dharma on triplex basis of long longanimity, liberty and compassion. तो ये भी अशोक ने ही किया था। Ashoka is the right answer. So name the two officials, name the two officials titles that were assumed by King Ashoka. तो दो टाइटल बहुत इंपॉर्टेंट है, पियदासी और देवनाम पिया प्रियदासी। ये जो है ना, ये <laughs> पढ़ने वाला था अलेक्जेंडर, नहीं अलेक्जेंडर नहीं यार, जेम्स प्रिंसेप। जेम्स प्रिंसेप ने फर्स्ट टाइम अशोकन स्क्रिप्ट को डिसाइफर किया था और ये पियादासी और देवनाम पिया ये सब समझ में उसी को आया था। अठारह सौ सैंतीस में हुआ था ये। जेम्स प्रिंसेप ने इनके जो स्क्रिप्ट था ब्राह्मी खरोष्टी वगैरह को पढ़ लिया था। Which major Buddhist text contains an account of Mauryan emperor? Answer होगा अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक तीन पिटक का पार्ट है, त्रिपिटक का। त्रिपिटक में क्या क्या आता है? सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक क्या है? महात्मा बुद्ध की जितनी भी टीचिंग्स है सुत्त पिटक में है। आ, विनय पिटक में क्या है? मोनास्ट्री, मोनास्टिक लाइफ के रूल्स हैं कि मोनास्ट्री लाइफ में आप कैसे रहोगे, क्या रूल फॉलो करोगे। अभिधम्म पिटक थोड़ा सा मेटामॉर्फिक चीज़ों पे बात करता है। तो ये जो है major Buddhist text contains an account of Mauryan emperor Abhidhamma Pitaka. Turamaya, Turamaya who was contemporary of Ashoka was the ruler of which country? तो ये इजिप्ट का वो था, रूलर था तुराम्या। बहुत पूछा जाता है ये। Which territory of Indian subcontinent was not part of Ashoka reign? Answer होगा Sri Lanka. Sri Lanka was not part of Ashoka reign. Sri Lanka में हालांकि भेजा था इन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए, धम्म के, सॉरी बौद्ध धर्म नहीं कहेंगे, धम्म नीति के प्रचार के लिए और बौद्ध धर्म के लिए भी संगमित्रा और महेंद्र को भेजा था इन्होंने। Which ruler in ancient India built India's first hospital and herbal garden? Answer होगा Ashoka. Ashoka. Ashoka's journey, Ashoka's journey of being Chand so Chand Ashoka to Dhamma Ashoka is more often mentioned in which text? Answer होगा Buddhist text.
धम्म नीति अपना लिया, चंद नीति, चंद अशोका से धम्म अशोका हो गया। इसका मतलब क्या है? देखो 261 बीसी में एक लड़ाई हुई थी जिसे बैटल ऑफ कलिंग कहते हैं। कलिंग के युद्ध में इतना ज़्यादा जान माल का नुकसान हुआ, 1 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे, खूनम खून हो गया था एकदम, खूनम खून हो गया था एकदम। तो अशोका को बहुत झटका लगा इस लड़ाई के बाद। देखा कि अशोका ने काफ़ी क्षति हो गई यार, इतने जान माल चले गए। और अशोका का जो है ना धम्म की तरफ इनका विश्वास आ गया और उन्होंने लड़ाई छोड़ के धम्म नीति अपना ली थी, जिसे हम कहते हैं चंद अशोका टू धम्म अशोका। ये मेंशन कहाँ किया गया? बुद्धिस्ट टेक्स्ट में। डिफरेंट नेम्स ऑफ अशोका देख लीजिए, डिफरेंट नेम्स ऑफ अशोका। तो अशोका का जो एक ही बार यूज हुआ है अशोका लिखा गया, वो मस्की एडिक्ट में लिखा गया है, मस्की एडिक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आता है अशोक वर्धन पुराणों में लिखा गया है। पियादासी और किंग ऑफ मगध जो है कैलकटा भबरू, कैलकटा भबरू इंक्रिप्शन में मेंशन किया गया है, कैलकटा के भबरू इंक्रिप्शन में। इसके अलावा अगर बात करें तो ठीक है, इतना ही है इसमें, आगे बढ़ते हैं। Uh, which event, which event brought about profound change in Ashoka's administration, administrative policy? Answer होगा द कलिंग वार। कलिंग वार वही वार है जो अभी मैं जस्ट आपको बता रहा था। 261 बीसी में ये लड़ाई लड़ी गई थी, 1 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे, खूनम खून हो गया था, इतना खून हो गया था कि <laughs> मैंने तो नहीं देखा यार, बट फिर भी एज्यूम करो यार 1 लाख लोग मारे जाना होगा ही खूनम खून। एक आदमी के शरीर में 5 लीटर खून होता है, 5 लीटर नहीं गिरेगा यार, आधा एक लीटर तो गिरेगा ही, काट दोगे बिल्कुल आदमी को तो 1-2 लीटर तो गिर ही जाएगा, तो 1 लाख लीटर खून बहा होगा। खैर, in which year Kalinga war was fought between Ashoka and forces of Kalinga? Answer होगा हम्म, यार ये 261 बीसी होना चाहिए, ये थोड़ा सा डिस्प्यूटेड लगा मुझे आंसर, 261 बीसी होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, 265 नहीं होगा, 261 होगा, I am damn sure. So the Kalinga war of king Ashoka was fought during the which year of his reign? तो ये 9th ईयर में लड़ा गया था, ठीक है, 9th year of his reign में लड़ा गया था, आंसर होगा 9th year. Which historical source, 9th year कैसे 269 में कोरोनेशन हुआ था इनका, 269 में कोरोनेशन हुआ था, 261 में हो ही गया, तो 9 1 हो गया, 8 फिर 7 फिर 6 फिर 5 फिर 4 3 2 और एक में तो हुआ ही था, 1 2 3 4 5 6 7 8 और एक वाला 261 वाला इसमें तो हो ही गया था 9th ईयर, ठीक है। तो इससे भी प्रूफ होता है कि कलिंग वार जो है 261 बीसी में हुआ था। Which historical source gives the detailed information regarding Kalinga war and huge fatalities? तो ये रॉक 13 एडिक्ट जो है, थर्टींथ रॉक एडिक्ट जो है उड़ीसा वाला, वहाँ से मिलता है हमें ये जानकारी। The exact meaning of Dhamma, the exact, exact meaning of Dhamma according to Ashoka was not religion or any other new practices, but it was meant for which law? Answer होगा moral law. धम्म क्या था? मोरल कोड था, कॉमन कोड ऑफ कंडक्ट था, मोरल लॉ था, लोग इसको रिलीजन बना देते हैं, ये कर देते हैं, नहीं। अगर पूछे एग्जाम में भी अगर जाते हैं मेंस लिखने तो धम्म नीति के बारे में पूछे तो धम्म नीति को स्टार्ट ही करो। अशोका's Dhamma Niti was more of moral law और common code of conduct than a religion, it was not a religion at all. ठीक है, who constructed the Sanchi stupa of Madhya Pradesh? Answer होगा किंग अशोका। किंग अशोका सांची वाला बनवाया था। सांची कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। अशोका के रॉक एडिक्ट देख लेते हैं, उससे रिलेटेड सवाल। What is the total number of Ashoka's edict including all major minor and all pillars? तो ये टोटल 33 हैं। मेजर रॉक कह लो, माइनर कह लो, पिलर्स भी मिला दो, टोटल 33 हैं। <clears throat> उसमें कुछ फेमस हैं, तो जैसे कि the statement 12 year after my coronation I started to have Dhamma edicts written for the welfare and happiest happiness of my of the people from which edict. तो ये एडिक्ट नंबर है, एडिक्ट नंबर 6। यहाँ पे ये बात लिखी गई है, अशोका ने लिखवाई थी कि 12 साल हो गए मेरे कोरोनेशन को, उसके बाद मैंने धम्म एडिक्ट लिखवाया है for the welfare and happiness of the people. Next है, what is the name of rock edict, what is the name of rock edict of Ashoka that provides all practices and duties related to Dhamma? तो ये है rock edict thirteenth, thirteenth rock edict Orissa. Who was the first ruler of Indian subcontinent to issue rock edicts in two forms, namely major and minor rock edict? तो ये भी अशोका ही है। Which type of language is used in inscription of Ashoka? तो प्राकृत लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है, Prakrit language Brahmi script, Prakrit language Brahmi script use हुआ है। Which Ashokan inscription is in Kharosthi script? तो ये है सहबाजगढ़ी, सहबाजगढ़ी स्क्रिप्ट जो है, ये इंक्रिप्शन जो है ये खरोष्ठी स्क्रिप्ट में है। What was the language used in most of the edicts found in eastern part of India? Answer होगा Magadhi language, that is of Brahmi script. In which place of Uttarakhand Emperor Ashoka's rock edict discovered? तो ये कलसी, कलसी जगह है, देहरादून डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ पे ये पाया गया है। Which southern kingdom is not mentioned in Ashokan inscription? तो ये सातवाहनों का जिक्र बिल्कुल है ही नहीं अशोक के इंक्रिप्शन में। The first known inscription, the first known inscription by Ashoka which has Greek and in Aramaic script is located at Kandahar, bilingual rock inscription है ये। दसवें year of his reign two sixtieth B C में ये बनवाया गया था, लिखवाया गया था, इंस्क्राइब करवाया गया था। In which inscription the names of both Chandragupta and Ashoka are mention? तो ये रुद्रदमन इंक्रिप्शन ऑफ जूनागढ़ में लिखा गया है। रुद्रदमन इंक्रिप्शन ऑफ जूनागढ़ इंक्रिप्शन में लिखा गया है। रुद्रदमन एक भी ए, मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट आ सकता है जूनागढ़ वाले इंक्रिप्शन के लिए, क्योंकि जूनागढ़ वाले इंक्रिप्शन पे रुद्रदमन ने भी लिखवाया है, संस्कृत में लिखवाया था। Which pillar inscription is also known as queen edict, queen edict because of queen Kuravati of Ashoka. Ashoka ने अपनी वाइफ का जिक्र एक ही, अ, पिलर इंक्रिप्शन में किया है, इलाहाबाद पिलर इंक्रिप्शन में, और कई सारी वाइफ रही होंगी बट ओनली एक ही कुरावती का नाम लिखा गया है इसमें।
अगला है in which inscription Reign Ashoka, Reign Ashoka और king Ashoka is mentioned along with the stone pet portrait of Ashoka. Answer होगा कनागना, कनागनाहल्ली इंक्रिप्शन, ये कनागनाहल्ली इंक्रिप्शन कर्नाटक में है। What is the name of the edict in which Ashoka refers to himself as king of Magadha? तो ये भबरू इंक्रिप्शन में मिलता है, भबरू इंक्रिप्शन में मिलता है, Bhabru inscription is the right answer. Uh, which inscription stated that Ashoka become an ardent supporter of Buddhism after 2 years of Kalinga War? Answer होगा the Bhabru inscription, Bhabru inscription. Inclusion of Ashoka into Buddhist Sangha is specifically mentioned in which edict? Answer होगा माइनर रॉक एडिक्ट्स में मेंशन किया गया है। अब देख लेते हैं कंटेंट्स, जितने भी इनके रॉक एडिक्ट मेजर वाले में उसके कंटेंट्स देख लेते हैं, क्योंकि ये पूछा जाता है। पिलर वाले का भी देखेंगे, रॉक वाला पहले देख लेते हैं। सो मेजर रॉक एडिक्ट 1 जो है इसमें प्रोहिबिशन ऑफ एनिमल सेक्रीफाइसेस का इन्फॉर्मेशन मिलता है कि एनिमल सेक्रीफाइस बलि देना बंद करो। मेजर रॉक एडिक्ट 2 में, अ, मेंशन किया गया है पांड्या, सत्यपुत्र, पुर-, अ, पुरास, केरला पुत्राज ऑफ साउथ इंडिया के बारे में मेंशन किया गया है। बट एक क्वेश्चन आता है कि, अ, कौन सी डायनेस्टी का मेंशन किसी भी रॉक एडिक्ट में, पिलर एडिक्ट में नहीं है, तो वो है Satavahana. Major edict rock edict 3 की बात करें तो जेनरसिटी टू ब्राह्मण्स बोला है, लिखवाया गया था अशोका के द्वारा कि ब्राह्मण को जेनरसली ट्रीट करना चाहिए। Direction to Yuktas, Pradesikas and Rajukas was would be would go every 5 years to different part to spread Dhamma. बोला कि ये जो अधिकारी हैं युक्ताज, प्रदेशिका, राजुक, ये सब जाएंगे हर 5 साल में और डिफरेंट पार्ट में जाएंगे हमारे टेरिटरी के और धम्म को प्रचार करेंगे, धम्म का प्रचार करेंगे। मेजर रॉक एडिक्ट फोर्थ की बात करें तो यहाँ पे king Ashoka, uh, greatly attached Dhamma Ghosha that is sound of Dhamma और righteousness over Bheri Ghosha that is sound of war. Bheri Ghosha के ऊपर धम्म घोषा, भेरी घोषा मतलब होता है साउंड ऑफ वार और धम्म घोषा का मतलब होता है साउंड ऑफ धम्मा और राइटियसनेस। तो बोला कि कहीं ना कहीं हम लोग भेरी घोषा को छोड़ के धम्म घोषा अपनाना चाहिए। मेजर रॉक एडिक्ट 5 की बात करें तो अपॉइंटमेंट ऑफ धम्म महामात्रा, जो कि धम्म की प्रचार करेंगे, ऑफिशियल ऑफिसर थे ये, ये इनको दिया गया था, इसमें मेंशन किया गया है। मेजर रॉक एडिक्ट 6 की बात करें तो welfare measures, efficient organisation of administration की बात की गई है। सेवेंथ में क्या किया गया है, tolerance towards religious religions among all sects in his as well as his neighbouring kingdom में बात की गई है। इसके अलावा वही बात करें मेजर रॉक एडिक्ट 8 की, तो अशोका का first visit to Bodh Gaya and Bodhi tree इसका पहला धम्म यात्रा था, ठीक है, ये मेंशन किया गया है। रॉक एडिक्ट नाइन्थ की बात करें तो स्ट्रेसेस ऑन मोरल कंडक्ट के ऊपर बात की गई है। मेजर रॉक एडिक्ट टेंथ की बात करें तो डिसअप्रूव किया है अशोका ने of individuals desire for fame and glory and stresses on Dhamma. Rock edict eleventh की बात करें तो अप्रेजल ऑफ धम्मा की बात की गई है, respect for elder and concerns for slaves and servants की बात की गई है। वही बात करें अगर rock edict major rock, rock edict twelfth की, तो यहाँ पे promotion to religion to different formal change the heart after Kalinga war, ये सब मेंशन किया गया। मेजर रॉक एडिक्ट तेरह में लार्जेस्ट ऑफ ऑल है, ये सबसे बड़ा लिखा गया इसमें। It mentions victory over Kalinga and Ashoka Dhamma victory over Greek kings, also mentions Pandyas और चोलास का भी मेंशन है। मेजर रॉक एडिक्ट चौदह की बात करें तो पर्पस ऑफ रॉक एडिक्ट्स को बताया गया कि क्यों बना रहे हैं रॉक एडिक्ट। चलिए अब देख लेते हैं major and minor pillar edicts के बारे में। So by which name Ashoka is referred in his pillar inscription, तो पियादासी अशोका को बोला गया, Piyadasi. The unique feature of Ashokan stone pillar includes what? Highly polished and monolithic. मतलब मोनोलिथिक का मतलब है एक ही पत्थर को तराश के बनाया गया, हाईली पॉलिश किया हुआ जो है स्टोन पिलर हुआ करता था। In Allahabad which pillar edict details about Ashoka's wife Karuvaki her son Tivara is mention, तो क्वींस एडिक्ट बोलते हैं इलाहाबाद वाले को। Which inscription of Ashoka bans animals sacrifices on a certain festive gathering that probably include included a ban on animal killing as well, तो ये पिलर एडिक्ट फाइव में बोला गया है। अब देख लेते हैं कंटेंट्स जो है पिलर एडिक्ट के। तो पिलर एडिक्ट नंबर वन जो है इसका कंटेंट है अशोकाज का प्रिंसिपल ऑफ प्रोटेक्शन है ऑफ हिज पीपल। बोला जो हमारी जनता है वो सभी पुत्र हैं, मेरे पुत्र मतलब मतलब बच्चे हैं, ऐसा अशोका मानता था। पिलर एडिक्ट टू की बात करें तो it defines Dhamma as minimum of sins, many virtues, compassion, liberty, truthfulness and purity, Dhamma के बारे में बोला गया है। Three rock edict sorry pill, pillar edict third की बात करें सो यहाँ पे बात की गई है कि अवॉइड करना चाहिए practices of cruelty, sins, harshness, pride, anger among his subjects. और वही बात करें पिलर एडिक्ट फोर्थ की तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ राजुकाज को बताया गया है कि क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। पिलर एडिक्ट फाइव में list of animals and birds that should not be killed on certain days की बात की गई है। Another list mentions animals that should never be killed, also known as Delhi Topra pillar edict. बात करें पिलर एडिक्ट फोर की तो धम्म पॉलिसी ऑफ स्टेट के बारे में घोषित किया गया इसमें। पिलर एडिक्ट सिक्स सेवन्थ में work of Ashoka for Dhamma policy, it is longest pillar edict, ये मेंशन किया गया है। अब बात करें Rummindei pillar inscription of Ashoka की, this was put up to mark birth of Buddha. Rummindei pillar inscription of Ashoka की बात करें तो it was put up to mark किस लिए? बर्थ ऑफ बुद्धा के लिए पुटअप किया गया था कि मैं यहाँ विजिट किया हूँ और यहीं पे जो है और बुद्धा का जन्म है। ये रुमिनदेई जो है ये लुम्बिनी में, लुम्बिनी में। Which pillar inscription mentions about the exemptions of Lumbini, that is birth of place Buddha, from tax? तो ये रुमिनदेई पिलर इंक्रिप्शन में ही बोला गया कि यहाँ के लोगों को टैक्स देने की जरूरत नहीं है भैया, ये इतने महान आदमी का जन्म हुआ है। Which inscription describes that Ashoka has increase the size of stupa of Buddha Konakamana to double of its origin size? तो ये निगाली सागर पिलर इंक्रिप्शन में मेंशन किया गया है। अब मौर्यास का हो गया कहानी, अब आते हैं लेटर मौर्यास के बारे में। So after the death of Mauryas, मतलब अर्ली मौर्यास का हो गया, ऐसा नहीं कि <laughs> मौर्य खत्म हो गया। So after the death of Ashoka in 236 BC, who become the immediate successor of Mauryas? तो Tivara, Tivara another son of Jalauka become ruler of Kashmir. तो तिवारा बेसिकली बना था। फिर आता है which Mauryan king has been identified as Bandhu, Bandhu Palita in Purana? Answer होगा इसका Dasharatha, Dasharatha. In the later Mauryan period who ruled western part of empire with Ujjaini as its capital? तो आंसर होगा संप्रीति, संप्रीति इसका सही आंसर होगा। Which Mauryan king was killed by his military commander Pushyamitra Shunga in 187 BC? तो बृहदर्थ, बृहदर्थ ही जो था आखिरी मौर्यन शासक था। तो अब हम देख लेते हैं administration under Mauryan empire. Administration देखना जरूरी है, तो एडमिनिस्ट्रेशन अंडर mauryan empire देख लेते हैं। What was the nature of Mauryan administration? तो ये हाईली सेंट्रलाइज था, मतलब कि सेंटर से कंट्रोल किया जाता था प्रोविंसेस को, ठीक है, सेंट्रलाइज था ये, ठीक है। वही अगर गुप्तों की बात करें तो वो सेंट्रलाइज नहीं था, उसमें क्या सामंती रूल था, हर पावर अलग अलग दिया गया था, बट यहाँ से तो पूरा सेंट्रलाइज सिस्टम काम करता था, ठीक है। मतलब पाटलिपुत्रा में बैठ के मौर्यन एम्पायर हर जगह कंट्रोल करता था, सेंट्रलाइज सिस्टम था। In the Mauryan period tax evasion was punished with death, मार दिया जाता था, बोला टैक्स चोरी करेगा ले, खाली मारा ही नहीं जाता था। अगर आप एनसीईआरटी को डीप पढ़ोगे तो उसमें बोला जाता था कि हाथ भी काट लिया जाता था, कुछ मतलब एम्प्यूटेशन का पनिशमेंट दिया जाता था, कुछ काट लो उसका, इस टाइप का डेथ भी होता था। The description of administration of Pataliputra is available in Indica. Indica मैंने बताया था सेलुकस निकेटर का दूत जो कि मेगास्थनीज था, वो चंद्रगुप्त के दरबार में आया, वहाँ पे रहा और इंडिका लिख दिया, जिसमें पाटलिपुत्रा के बारे में डिटेल में बताया गया है। Which, which sources, uh, which source states that there was no slavery in ancient India? तो मेगास्थनीज का इंडिका ही वो सोर्स है जो कि बताता है कि स्लेवरी था ही नहीं। The notion of, uh, Saptanga, the notion of Saptanga that was introduced in Arthashastra includes, सप्तांगों में था king, territory, administration and treasury.
<clears throat> What was highest category of official in administration that called in Mauryan period? तो सबसे ऊपर थे तीर्थास, टोटल अठारह तीर्थास थे। अब देखते हैं प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन कैसे था। प्रोविंस मतलब अभी के डेट में जैसे स्टेट होते हैं ना, उस समय प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करता था। So who was the head of the provincial administration assisted by Mahamatras, Mahamatras, Mahamatras and council of minister? Answer होगा Kumara, Kumara. Division of the provinces were done into districts under the official called Rajuka. Answer होगा Rajuka. What was the name of head of village that was the lowest administrative unit? Answer होगा ग्रामिनी। ग्रामिनी इसका सही आंसर होगा। अब देखेंगे इंपॉर्टेंट हेड्स अंडर एडमिनिस्ट्रेशन। तो एग्रोनोमोई ये था head of the revenue management. अध्यक्षा he was ranked next to the next to the tirthas और टोटल ट्वेंटी अध्यक्षाज हो, होते थे। अमात्य किसको बोला जाता था? He was high ranking official almost like present day secretaries जो होते हैं ना, उस टाइप का था। दुर्गपाल गवर्नर ऑफ फोर्ट्स हुआ करता था, गवर्नर ऑफ फोर्ट्स दुर्गपाल। ग्रामिक हेड ऑफ विलेज को ग्रामिक बोलते थे। और वही बात करें लोहा अध्यक्ष, तो लोहा अध्यक्ष जो था सुपरिटेंडेंट ऑफ आयरन, लोहा से समझ सकते हो। लवण अध्यक्ष नमक का सुपरिटेंडेंट था। मंत्री परिषद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को बोला जाता था, आज भी मंत्री परिषद बोला जाता है। मंत्रीज, मंत्रीज मिनिस्टर्स को बोला जाता था। मंत्री परिषद अध्यक्षा हेड ऑफ काउंसिल बोला जाता है। महामाताज higher, highest, higher ranking official जो कि धम्म नीति को फैलाने का भी काम करते थे महामाताज। नगरिका, नगरिका जो था वो in charge of city administration था। फिर आता है नवअध्यक्षा, नवअध्यक्षा जो था सुपरिटेंडेंट ऑफ शिप्स था। फिर आता है पौतवाध्यक्षा, पौत, पौत क्या होता है? Port, in charge of, sorry पौतवाध्यक्षा जो था in charge of weight and measures हुआ करता था। फिर आता है पौथा वध्यक्षा, superintendent of weight and measure हो गया। प्रदेशिका, प्रदेशिका जो था वो प्रोविंशियल गवर्नर और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डीएम के जैसा हुआ करता था। राजुक, राजुक जो था ये officer in charge of land measurement and boundary fixing था, यानी कि जो प्रेजेंट डे में जो होता है तहसीलदार, उस टाइप का काम करता था। रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन देख लेते हैं। Who was the head of revenue collection in entire Mauryan empire? Answer होगा समाहर्ता, समाहर्ता इसका आंसर होगा। Mauryas granted exemptions from payment of land revenue to Brahmin religious institutions and state officials. फिर आता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैक्सेस। भाग जो था, भाग जो था it was land revenue tax, one by six share को सदभागा भी बोला जाता था, वन बाई सिक्स टैक्स लिया जाता था, भाग लैंड रेवेन्यू था। बाली था एडिशनल टैक्स, टैक्स बाली था एडिशनल टैक्स। फिर आता है चोरा राजू, चोरा रज्जू ये था tax collected for search of thieves. चोरा रज्जू, चोर से समझ लो, चोरा रज्जू, tax collected for search of thieves. Hiranya, Hiranya था टैक्स पेड इन कैश। परन्या, प्रन्या था इमरजेंसी टैक्स और शुल्क था कस्टम ड्यूटी। तो ये कुछ टैक्सेस हो गए। कहते हैं other political and economic conditions देख लेते हैं। सो पॉइंट है, पॉइंट है कि, अ, पंको, पंकोदा, अ, कासा निरोध was the penalty in Mauryan administration charged for causing dirt and mud on road. तो देख लो आज के डेट में ना पिच से थूक देते हो रोड पे जाके, उस समय ऐसा नहीं था, मतलब गंदगी फैलाओगे तो पनिशमेंट मिलना पड़ेगा, आपको मिलेगा। भाग एंड बाली, भाग बाली were two types of which source in Mauryan period. तो ये सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू हुआ करते थे, सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू। भागा कितना था, एक बटा छः भाग था लैंड रेवेन्यू के टाइप पे। Which older form of communal ownership of land continue during the Mauryan period? Answer होगा गण संघा। The state owned और crown land in Mauryan period was known as, इसको सीता लैंड बोलते थे। जो स्टेट ओन्ड मतलब कि जैसे मौर्य एम्पायर है वो एम्पायर का ही लैंड है, मान लो मौर्यन डायनेस्टी का ही लैंड है, तो मतलब गवर्नमेंट का ही लैंड है, लैंड है, तो सीता लैंड बोलते थे। Which is the only inscription of Ashoka that gives detailed information about Mauryan taxation? तो ये रुमिन देई इंक्रिप्शन है जिसमें ये बोला गया कि लुम्बिनी में है बेसिकली ये Ashoka slash tax at Lumbini to one by eight, one by six से वन बाई एट कर दिया था। बोला यहाँ पे यार गौतम बुद्धा का जन्म हुआ है भैया, यहाँ पे टैक्स पहले तो मना ही कर दिया था, फिर थोड़ा कम किया। The punch marked silver coin which carried the crescent, the symbol of peacock and the hill called, इसको पना बोलते थे, पना। Who, who was head of civil court during the age of Maurya? Answer होगा धर्म, धर्मस्थेया। Name the department where Pradeshika used to head, used to head in Mauryan age. Answer होगा क्रिमिनल कोर्ट। क्रिमिनल कोर्ट जो था कंटक शोधन बोलते थे इसको, और प्रदेशिका उसका हेड, हेड होता था। मौर्यन आर्ट एंड कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, मौर्यन आर्ट एंड कल्चर। पहला पॉइंट क्या है, what were two types of pillars made in Mauryan period? तो ये द स्पॉटेड रेड और वाइट सैंडस्टोन के बनते थे। दो तरीके के, स्पॉटेड रेड चुनार से बनाया जाता था और वाइट सैंडस्टोन थोड़ा दूर से मंगा के इसको बनाया जाता था। Name the pillar of Ashoka where Samudragupta of Gupta dynasty and Jahangir of Mughal empire has written their official orders over it. तो एक ऐसा मात्र इलाहाबाद का पिलर है जिसपे अशोका ने भी छपवाया था, समुद्रगुप्ता ने भी छपवा दिया और जहांगीर ने भी छपवा दिया। तो मतलब सोच सकते हो आप, इलाहाबाद पिलर इंक्रिप्शन पे इन तीनों का इंक्रिप्शन है। The horse motif on Sarnath lion capital of Ashoka is often described as example of हेलेनिस्टिक रियलिज्म, हेलेनिस्टिक रियलिज्म। फिर आता है important pillars with different capitals. तो लौरिया नंदनगढ़ पिलर जो है ये बिहार में है, ये सिंगल लाइन है इसके ऊपर, ठीक है, कैपिटल पे, मतलब ऊपर जो कैपिटल होता है ना ऐसे कुछ होता है कि पिलर तो ऐसा होगा, फिर उसके ऊपर ऐसा कुछ लोटस टाइप का उल्टा होता है और फिर इस पर कोई जानवर बैठा होता है, तो इसे पिलर कहते हैं। तो यहाँ पे जो है सिंगल लाइन बैठा है। रामपुरवा का बैल जो है इसमें सिंगल बुल है। फिर आता है ये भी रामपुरवा जो है ये भी बिहार का ही है, बट अभी ये बैल जो है राष्ट्रपति भवन में है। संकिसा इस पे एलिफेंट है और सारनाथ पिलर पे four lions standing back to back, state emblem भी है इंडिया का, वहीं से लिया हमने सारनाथ से ही। So enlightenment throne of Buddha, that is diamond throne, an ancient stone slab located under the Bodhi tree was built by Ashoka. किसे बना, किसने बनवाया था? अशोका ने बनवाया था। The best example of Mauryan wooden palace is found at which place? तो ये पटना में ना, पटना के आउटर में जैसे, जैसे आप इधर से जाओगे हाजीपुर होते हुए तो आपको ना जैसे पार करोगे आप गांधी सेतु पुल तो आपको दिख जाएगा कुम्हारार, वहीं पे mauryan empire का वुडन पैलेस जो है वहाँ पे मिलता है पाटलिपुत्रा में। Ashoka is credited to build the great stupa of Sanchi जो कि मध्य प्रदेश में है। Who was also called Indian Machiavelli, Indian Machiavelli Kautilya को कहा गया है। कौटिल्य वही अर्थशास्त्र के रचयिता, चंद्रगुप्त को गद्दी पे बिठाने वाले महान। The phrase a full treasury is a guarantee of prosperity of a state is taken from which book? Answer होगा अर्थशास्त्र। A full treasury is guarantee of the prosperity of the state is taken from which book? Answer होगा अर्थशास्त्र। The book of Brahmanical tradition that gives the anthology about Mauryan king is called, इसे पुराणास बोला गया है। Name the Jain work which is considered as biography of Chanakya and also gives crucial information about Mauryan Empire. Answer होगा इसका, आंसर होगा इसका परिशिष्ट पर्वन बाई हेमचंद्रा। जैन वर्क है ये, परिशिष्ट पर्वन बाई हेमचंद्रा। कहता है डिक्लाइन कैसे हो गया भैया mauryan empire का? So after the death of king which king the Mauryan Empire started to decline. तो अशोका के बाद माना जाता है कि इसके बाद के शासक जो है पोस्ट मौर्यन जो है लेटर मौर्यन जो रूलर थे वो काफ़ी वीक थे। So who was the last emperor of Mauryan dynasty? तो बृहद्रथ की हत्या जब पुष्यमित्र शुंग ने कर दी थी, शुंग डायनेस्टी का फाउंड कर दिया था उसने। In 185 BC who organized a major revolt against the Mauryan king? Answer होगा Pushyamitra Shunga. Who killed the last king of Mauryan Empire? तो इसको भी पुष्यमित्र शुंग ने ही मार दिया था, इसी का मिलिट्री कमांडर था ये और इसी को मार दिया। Which historian attributed the that religious policy of Mauryan as a reason for decline? तो बोला गया ना धम्म नीति अपना लिया। पहले क्या था, पहले लड़ाई करता था, जीतता था साम्राज्य को, तो लोगों में डर बना रहता था। अब जो मतलब मांस खाने वाला आदमी, मैं एक बात कह रहा हूँ, अब वो पूजा पाठ करने लगे तो क्या एम्पायर चलाएगा? एम्पायर चलाने के तो लड़ाई लड़नी पड़ेगी। तो ये एक बोला था हरिप्रसाद शास्त्री ने कि भैया धम्म नीति मतलब रिलीजियस जो पॉलिसी थी मौर्यन की, स्पेशली जो अशोका की, उसने डिक्लाइन करवा दिया।
बट इतना भी सही नहीं है इसमें, क्योंकि अशोका ने लड़ाई छोड़ी थी, हथियार थोड़ी डाला था, सेना तो थी, कभी भी कोई आक्रमण करता तो लड़ जाता, बट एक्सपेंशन नहीं कर रहा था, खुद से नहीं लड़ रहा था। Which dynasty took over after Mauryan dynasty? Answer होगा शुंग डायनेस्टी, जिसका फाउंडर था पुष्यमित्र शुंग। तो गाइस मज़ा आया होगा आपको ज़रूर, मुझे लगता है। मौर्यन पीरियड ख़त्म किया हमने, अब देखेंगे post Mauryan, post Mauryan age अगले वीडियो में। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करो भाई, नहीं करते हो अभी कर लो, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय बाय।